नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. दोस्तों अगर आप ट्रेडिंग या इन्वेस्टिंग करते हो तो आज आपने निफ्टी बैंक निफ्टी देखा होगा कि किस तरह से दोबारा से फिर मार्केट डेली डाउन के ऊपर डाउन जा रही है। यानी मार्केट का भी आपने देखा होगा ग्लोबली प्रेशर की वजह से मार्केट फिर से डाउन आ रही है। लेकिन बहुत सारे ऐसे स्टॉक है जो हमारे फेवरेट स्टॉक है, इस गिरती हुई मार्केट के अंदर भी बहुत अच्छा जो रिटर्न अपने इन्वेस्टरों को दे रहे हैं। तो दोस्तों आज फिर मैं लेकर आ गया हूं हमारा जो फेवरेट स्टॉक है जिसका हम टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे, integra essentia ltd. अगर आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे होंगे आज जो स्टॉक है अपर मूवमेंट किया पाँच परसेंट, यानी इस गिरी हुई मार्केट के अंदर भी स्टॉक ने पाँच परसेंट अपर मूवमेंट दिया है। स्टॉक आज आठ रुपये पैंतालीस पैसे के ऊपर क्लोजिंग दी है। अगर आप देख रहे होंगे four point nine seven percent stock इधर बढ़ा है। अगर हम स्ट्रेंथ देखते हैं तो कंपनी का जो ईपीएस ग्रोथ है वो भी बढ़ा और कंपनी का जो थर्ड रेजिस्टेंस है वो भी ब्रेक किया है। बहुत सारे लोगों के दोस्तों मन में एक कंफ्यूजन आ जाता हुआ कि निफ्टी और बैंक निफ्टी बुरी तरह से गिर रहा है, लेकिन जो integra essentia ltd stock है वो इतना चढ़ या फिर बढ़ क्यों रहा है। दोस्तों इसके पीछे बिहाइंड the scene है, कंपनी को बहुत बड़े बड़े ऑर्डर मिल रहे हैं। तो integra essentia ltd company को दो बहुत बड़े ऑर्डर मिले हैं, जिसका जो कंपनी का कहना है कि बहुत ही जल्दी उन ऑर्डर को कंप्लीट कर देंगे। जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पर देख रहे होंगे कंपनी को एक सौ बीस मिलियन के अप्रोक्सीमेटली जो स्टील है उसकी सप्लाइंग का ऑर्डर मिला है। आप इधर रीड कर लीजिए, Integra Essentia Limited is pleased to announce having received order amounting 120 million approx, यानी 120 मिलियन के approximately Integra Essentia limited company को अभी ऑर्डर रिसीव्ड हुआ है जो स्टील के इन इनगोट्स रहते हैं। यानी कि आप लोगों को पता है कि जो मेटल्स जाती है वो एक जैसे हमारा ईंट ईंट की साइज होता है उस तरह के फॉर्म में जाती है। तो कंपनी को उस स्टील की फॉर्म के लिए इधर 120 मिलियन के अप्रोक्सीमेटली ऑर्डर मिला है। तो आप लोग देखिए कि कितना बड़ा अमाउंट का ये ऑर्डर है, 120 मिलियन का जो स्टील का ऑर्डर है। और कंपनी का बोलना है कि बहुत ही जल्दी जो स्टील मैन्युफैक्चरिंग प्लांट के लिए जो ये ऑर्डर है बहुत ही जल्दी कंपनी इधर इसको कंप्लीट कर देगी। लेकिन इधर इधर ही नहीं, कंपनी को एक और बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है। अठारह अगस्त दो हज़ार बाईस को कंपनी को जो Integra Essentia Limited pleased to announce having a received order of एक सौ दस मिलियन से भी ज़्यादा का दोस्तों जो प्रीमियम ड्राई फ्रूट्स है उनकी सप्लाई का ऑर्डर मिला है। आपको पता होना चाहिए कि जो integra essentia ltd company है उसका जो बिजनेस है डाइवर्सिफाइड है, बहुत सारी जो जगह फैला हुआ है और अलग अलग तरह के जो कंपनी उसके अंदर वर्क करती है। तो कंपनी को इधर एक सौ जो बीस मिलियन का जो ऑर्डर मिला वो स्टील का मिला है और दूसरा जो ड्राई फ्रूट्स है जो प्रीमियम ड्राई फ्रूट होते हैं उसकी सप्लाई का एक सौ दस मिलियन से ज़्यादा का ऑर्डर मिला है। अगर हम ओवरऑल देखें तो कंपनी को दो सौ बीस तीस मिलियन से ज़्यादा का दोस्तों इधर ऑर्डर मिला है। अब आप ही देख लीजिए जब कंपनी को दो सौ तीस मिलियन से ज़्यादा का ऑर्डर एक साथ मिल रहा हो तो कंपनी का स्टॉक क्यों नहीं भागेगा। और कंपनी का दावा कि बहुत ही जल्दी जो ये ऑर्डर है वो कंप्लीट हो जाएंगे। और आपको पता जब कंपनी को इतने बड़े ऑर्डर मिले हैं तो स्टॉक दोस्तों हवा से बातें करेगा ही करेगा। तो ये दो बहुत बड़े अपडेट थे कि कंपनी को एक तो एक सौ दस मिलियन का ड्राई फ्रूट का ऑर्डर मिला और दूसरा एक सौ बीस मिलियन का इधर कंपनी को जो स्टील के दोस्तों इंगोट्स रहते हैं, यानी जो ईंट शेप रहती है, उनकी सप्लाई के लिए मिला, यानी मेटल सप्लाई के मिला है। तो ये बड़ी अपडेट थी। अभी आ जाते हैं कंपनी के जो स्टॉक है उसका टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं, भैया किस लेवल के ऊपर हमें बाइंग करना चाहिए, कहां सेल करना चाहिए और कहां तक हमें होल्ड करना चाहिए। दोस्तों जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, integra essentia ltd आठ रुपये पैंतालीस पैसे के ऊपर इधर आज की डेट में क्लोजिंग दी है, पांच परसेंट ऊपर स्टॉक बढ़ा है। अगर हम स्ट्रेंथ की बात करते हैं तो ईपीएस ग्रोथ एनुअली वो इंक्रीज हुआ, साथ में स्टॉक ने जो थर्ड रेजिस्टेंस है उसको ब्रेक कर दिया है। पहले स्टॉक ने फर्स्ट, सेकंड, अभी थर्ड रेजिस्टेंस ब्रेक, ब्रेक कर दिया और अभी मेरे हिसाब से बहुत ही हाई लेवल के ऊपर इधर स्टॉक ट्रेड करा। अगर हम देखते हैं फोरम तो हंड्रेड परसेंट इधर लोग हैं जो बाइंग की सलाह दे रहे हैं, लेकिन जब भी आप किसी स्टॉक को बाय सेल करते हैं तो आपका जो टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस आप खुद कर लीजिए। अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें कि भैया सेवेंटी सेवन पॉइंट नाइन इधर जो पब्लिक के पास शेयर होल्डिंग पैटर्न है, और अगर हम प्रमोटर की बात करें तो ट्वेंटी पॉइंट एट वन इधर प्रमोटर के पास है, और साथ में अगर डी आई यानी डोमेस्टिक जो इन्वेस्टर है वो है वन पॉइंट टू नाइन। तो इस तरह का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है, तो मेरे हिसाब से शेयर होल्डिंग पैटर्न मेरे हिसाब से मिला जुला है, ठीक ठीक है। इस तरह से जो शेयर होल्डिंग पैटर्न के अंदर पब्लिक ने बहुत ज़्यादा पैसा इधर इन्वेस्ट किया हुआ है। चलिए अब हम जो स्टॉक का है एडवांस जो चार्ट है उसको एनालिसिस कर लेते हैं, भैया किस लेवल के ऊपर हमें बाइंग करना चाहिए और अभी जो कैंडल स्टिक चार्ट है वो स्टॉक के बारे में क्या बताता है। फाइनली दोस्तों हम आगे हैं एडवांस चार्ट पर। इधर आप लोग देख लीजिए स्टॉक किस तरह से इधर दे रहा है। अगर हम आज की बात करें तो आज तो आपने देख लिया आठ रुपये पैंतालीस पैसे के आसपास स्टॉक ने क्लोजिंग दिया, पांच परसेंट का इधर अपर सर्किट लगा है। अगर आप एक बारी गौर से देखेंगे, अगर चार्ट देखेंगे तो देखिए इधर स्टॉक कंटिन्यू किस तरह से बार बार अपर सर्किट लगाते हुए जो स्टॉक ऊपर बढ़ रहा है। इस लेवल के ऊपर आकर स्टॉक ने एक जो रेड कैंडल बनाई थी छह रुपये पैंसठ पैसे से वापस जो स्टॉक है इधर छह रुपये के आसपास आया था, लेकिन फिर से अगर हम देखें दोबारा इधर फिर एक रेड कैंडल बनाई, लेकिन इधर जो स्टॉक है इस लेवल के ऊपर अप्रोक्सीमेटली पांच रुपये पचहत्तर पैसे पर स्टॉक ने बहुत अच्छा सपोर्ट बनाया और जैसे ये सपोर्ट इधर कंफर्म हुआ वापस स्टॉक ने अपवर्ड मूवमेंट दी और देख लीजिए फिर upper circuit, upper circuit, upper circuit, upper circuit, और इस तरह से स्टॉक ने जो अपना ये थर्ड रेजिस्टेंस था उसको ब्रेक करके आठ रुपये पैंतालीस पैसे के ऊपर क्लोजिंग दी है। और दोस्तों आपको पता है जब कंपनी को बड़े बड़े ऑर्डर मिल रहे हैं और कंपनी के साथ में बोल रही है कि बहुत ही जल्दी जो ये ऑर्डर है हम कंप्लीट कर देंगे, तो स्टॉक क्यों नहीं भागेगा। तो इस वजह से स्टॉक है अपर मूवमेंट दे रहा है और जैसे ही दोस्तों ये ऑर्डर मिलते जा रहे हैं और जैसे कंप्लीट होते जाएंगे स्टॉक और भी ऊपर जाने की संभावना है। अप्रोक्सीमेटली अगर मैं मेरी बात करूं टेन रुपये के आसपास स्टॉक बहुत जल्दी इधर अपवर्ड मूवमेंट दे सकता है। अगर हम वॉल्यूम की बात करते हैं तो इधर आप लोग देख लीजिए आज की डेट में वॉल्यूम बहुत ही अच्छा ग्रोथ दी है, कल की अपेक्षा लगभग डेढ़ गुना ज़्यादा इधर स्टॉक ने अपर जो वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा बढ़ी है। तो इस तरह से अगर हम देखते हैं, अगर हम अपने जो सिग्नल ढूंढे कि भैया बाय सेल या होल्ड क्या सिग्नल देखें, तो मेरे हिसाब से इस लेवल्स के ऊपर जो अभी ट्रेड करा स्टॉक इधर आप बाइंग बना सकते हैं। अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो आप इसको होल्ड करके रखिए। और अगर मैं सेल की सलाह नहीं दूंगा क्योंकि स्टॉक को भैया बहुत अच्छे अच्छे ऑर्डर इधर मिल रहे हैं, तो मेरे हिसाब से ये स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में होना चाहिए और इस लेवल के ऊपर आप बाइंग बना सकते हैं, क्योंकि स्टॉक को इधर आप लोग देख लीजिए, 120 मिलियन का स्टील का दोस्तों जो ऑर्डर मिला है, ये एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है क्योंकि इतना बड़ा ऑर्डर कंपनी को एक साथ मिल रहा है। और साथ में जो ड्राई फ्रूट का ऑर्डर है कंपनी को 110 मिलियन से ज़्यादा का मिला है। अगर हम टोटल देखें तो 230 मिलियन से ज़्यादा का जो ऑर्डर है कंपनी को एक साथ मिले हैं और इसी वजह से स्टॉक और ज़्यादा ऊपर जा सकता है। फाइनली दोस्तों integra essentia limited company के स्टॉक के बारे में आपका क्या कमेंट है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी वो भी मुझे जरूर बताइएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरह वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।